अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल taleem o terbeat ki dunya। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, हमारे पास जो Chapter 4 है इसका जो practise now 12 है वो हम करने लगे हैं। अब practise now 12 की अगर हम बात करें तो उसमें क्या कह रहा है कि the sum of two number is 36। कह रहे हैं कि भाई सम है, कोई दो नंबर हैं जिनका, अ, उन दोनों को ऐड करें तो क्या बनता है, 36 बनता है। कहते हैं एंड देयर डिफरेंस इज, मतलब उनका जो डिफरेंस है वो क्या है, 9 की इक्वल है। बताएं वो नंबर क्या है। डिफरेंस का मतलब होता है कि उनका, उनको, उनको अगर क्या किया जाए, सबट्रैक्ट किया जाए, ठीक है, सबट्रैक्ट। सम का मतलब क्या होता है, प्लस उन दोनों को ऐड कर दिया जाए, एडिशन होता है। अब क्या है कि, ए, हमें नंबर तो पता ही नहीं नंबर हमारे कौन से, तो सबसे पहले हम ये करेंगे कि लेट करेंगे कि हमारे पास, अ, जो, अ, नंबर है ना, अ, वो क्या है। तो नंबर लाजमी बात है हमारे पास कह रहा है the sum of two number is 36। अ, अब हम ये करेंगे कि एक नंबर, अ, हम इसमें से, अ, बड़ा ले लेते हैं और एक नंबर इसमें हम लेंगे जी छोटा। अ, सोल्यूशन है जी किसका, ये 1 का। लेट करें जो S M A double L R smaller number जो हमारे पास है ना वो क्या है, एक्स है, और इसी के साथ लाजमी बात है एक बड़ा नंबर भी हमारे पास होगा, ग्रेटर नंबर जो है वो हमारे पास क्या है, वाई है। <clears throat> अब according to first condition, according to first condition जो पहली कंडीशन लगा रहा है उसमें कह रहा है कि इन दोनों का जो सम है, सम है वो किसकी इक्वल है, 36 की इक्वल है, जो कि हमारे पास इक्वेशन 1 बन जाएगी। अब हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन कि जो सेकंड, अ, कंडीशन लगा रहा है वो क्या लगा रहा है। सेकंड कंडीशन ये लगा रहा है कि उन दोनों का जो डिफरेंस है, मतलब उन दोनों को सब्ट्रैक्ट किया जाए, यानी y माइनस एक्स कर दिया जाए तो वो क्या बनता है, 9 बनता है। तो ये हमारे पास क्या आ गई है, इक्वेशन 2 आ गई। अब आप सोच रहे होंगे कि यार यहाँ पे x प्लस वाई 36 किया है तो यहाँ x माइनस वाई 36 क्यों नहीं किया, y माइनस एक्स क्यों किया? इसलिए नहीं किया क्योंकि जब सब्ट्रैक्शन होती है, एडिशन में आप कोई भी नंबर ऐड कर सकते हैं। जैसे लाइक हमारे पास 7 में 11 ऐड करो तो लाजमी बात है ये कितना आ जाएगा, 18 आ जाएगा। लेकिन सब्ट्रैक्शन में तो हम ऐसा नहीं कर सकते, 7 में से तो 11 नहीं निकल सकते, यानी आपके पास 7 रुपीज़ हैं, 11 रुपीज़ की तो आप चीज़ नहीं ले सकते। तो उसलिए, इसलिए हम क्या करते होते हैं, 11 माइनस 7 करते होते हैं, जो कि 6 आ जाएगा। इसी तरह जो y है that is the greater number, तो greater number minus smaller number is equal to 6, यानी जो डिफरेंस की बात कर रहा है तो इसका मतलब है कि बड़ी वैल्यू में से जब आप छोटी वैल्यू निकालते हो तो आंसर क्या आता है, 6 आता है। ये लास्ट में मैं आपको प्रूव करके भी बताऊंगा। तो ये तो हमारे पास क्या हो गया जी, दो इक्वेशन बन गए। अब यहाँ पर अगर देखें, इसको मैं प्रॉपर थोड़ा से शेप दे के लिखता हूँ, इसको टू नहीं कहता, इसको मैं यूँ लिखता हूँ। अगर minus x plus y is equal to nine कर देता हूँ मैं इसको नेक्स्ट में, मतलब और इसे इक्वेशन टू कह देता हूँ। पहले तो ये बनेगा बड़े में से छोटा, लेकिन अगर आप इस आर्डर लिखें, इसमें इसके साथ माइनस करेंगे और इसके साथ प्लस करेंगे, इसका यही मतलब है कि y में से x सब्ट्रैक्ट हो रहा है। अब यहाँ पर बिल्कुल जो एक्सरसाइज फोर ई है उसका क्वेश्चन नंबर वन की शक्ल का बन गया बन गया। अक्सर स्टूडेंट पूछते हैं कि सर हमें कैसे पता चलेगा ऐड कब करना है और सब्ट्रैक्ट कर, तक, कब करना है। अब सबसे पहले वेरिएबल को देखते होते हैं। अब अगर वेरिएबल को देखें तो यहाँ पे क्या वेरिएबल है, x है, ये भी x है, ये y है, ये y है। वेरिएबल दो है हमारे पास, x और y है। इसका साइन प्लस का है, कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब है प्लस है, इसका साथ क्या है, साइन माइनस। तो अगर x वेरिएबल को देखा जाए तो इन इनके साथ कोफिशिएंट कोई नहीं है, मतलब वन है, और इनके साथ साइन ऑलरेडी डिफरेंट है, इसलिए हम यहाँ पर एडिशन करेंगे। अगर हम y को एलिमिनेट करना चाहें, y को उड़ाना चाहें, तो उसमें हमारे पास क्या होगा कि इसमें y है, इसमें y है, वन एक ही y है और एक ही y है, यानी वेरिएबल भी सेम है, उसके साथ कोफिशिएंट भी सेम है, यानी उनकी तादाद भी सेम है, और साइन भी क्या है, सेम है, इधर भी प्लस है, इधर भी प्लस। तो जब साइन सेम हो और वेरिएबल के साथ कोफिशिएंट और वेरिएबल सेम हो तो वहां पर सेम साइन जब हो तो फिर सब्ट्रैक्शन की जाती है। क्यों? क्योंकि इसके साथ प्लस होगा तो इसके साथ माइनस होगा तो तभी तो कटेगा ना, इसलिए सब्ट्रैक्शन इसलिए करते हैं ताकि एक वेरिएबल के साइन चेंज हो जाए। जबकि अगर ऑलरेडी साइन चेंज है तो ऐड कर दे। तो आप सिंपल क्या लिखें, ऐड वन एंड टू, कि वन और टू को ऐड करना है। वन आप लिखें जी, x plus y is equal to thirty six minus x plus y is equal to nine। तो ये देखें ये कट गए, यहाँ कितना आ जाएगा टू वाई और यहाँ कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव। तो y की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय टू। तो y की जो वैल्यू है वो हमारे पास ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आ जाएगी। ठीक हो गया, पुट इन वन, इसको वन में पुट भी कर दे, पुट इन वन। वन जी है, क्या है, x प्लस y, y की जगह क्या पुट करें, twenty two point five is equal to thirty six, तो x is equal to thirty six minus twenty two point five. अब तो x is equal to कितना आ गया। अब इसकी सब्ट्रैक्शन का क्या तरीका है, देखिए थर्टी सिक्स है आपके पास, इसमें से ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव निकालना है, तो अब इसका पॉइंट नहीं है तो इसका मतलब है कि इसका पॉइंट एंड पे है, तो लाजमी बात है ट्वेंटी टू तो इस तरह आएगा, यानी पॉइंट को पॉइंट के नीचे रखो, पॉइंट से पहले वाला नंबर पहले, बाद वाला नंबर बाद, क्योंकि सब्ट्रैक्शन करनी है तो इसके ऊपर कुछ भी नहीं है तो हमें जीरो डालना पड़ता है, हम लिख सकते हैं यानी थर्टी सिक्स पॉइंट जीरो और थर्टी सिक्स एक ही बात है। इधर से कैरी लिया, यहाँ बचे जी फाइव, यहाँ फाइव बच गए और यहाँ टेन, टेन में से फाइव गए फाइव पॉइंट ऐसी, फाइव में से टू गए थ्री बचे, थ्री में से टू गए वन, तो x is equal to thirteen point five. तो उसने कहा था कि find the two numbers, the two numbers are, आप लिख दें आगे, दी टू नंबर्स आर क्या है जी, ex की वैल्यू बेशक पहले लिख लें, 13.5 एंड, अ, 22.5, मतलब ये दो नंबर है। अब अगर इसी कंडीशन में आप ऐड करें, यही दो नंबरों को ऐड करें, यानी थर-, थर्टीन पॉइंट, ये देखें 13.5 को 22.5 में ऐड करें, 5 और 5 10, 0 1 कैरी, 3 2 5 और 1 6, आ गया ना 36। उसने क्या कहा था, sum, the sum of two number is 36। ये देखो ये दो जो नंबर थे उनका सम हमने देखा 36 बन गया, ये उनका क्या है, ए, सम है। अब हम उनका डिफरेंस यहाँ पे मैं आपको निकाल के देता हूँ, वो 9 आएगा। डिफरेंस हमारे पास क्या आ जाएगा कि बड़ी वैल्यू ऊपर लिखें, 22.5 को ऊपर लिखें और 13.5 को इधर लिखें, तो 0, अ, इधर से कैरी लिया, 12, 12 में से 3 गया 9 और 1 में से 1 गया, तो 9.0 से मुराद 9। तो ये देख सकते हैं कि इन दोनों, इनका डिफरेंस जो है वो 9 आ रहा है और उनका जो सम है वो 36 आ रहा है। तो यूं हमारे पास इतना सा क्वेश्चन था, कंप्लीट हो गया। वीडियो को पास करके उतारे क्योंकि इसका, अ, सेकंड पार्ट हमने करना है। अच्छा, तो 1 हमारे पास स्टूडेंट हो गया। अब हमारे पास क्या है जी, क्वेश्चन नंबर, अ, 2 है। अब क्वेश्चन नंबर 2 की स्टेटमेंट को जरा समझना है, स्टेटमेंट समझ आ गई तो आगे आपके लिए आसान हो जाएगा। अब कह रहे हैं वन थर्ड, वन थर्ड का क्या मतलब होता है भाई? वन थर्ड का मतलब होता है one by three, one third of sum of two angles. कह रहे हैं कि कोई दो एंगल हैं जिनका सम जो है, अ, one third of the sum of two angle, अ, जो दो एंगल हैं उनको ऐड करें और ए, उनका वन थर्ड होना चाहिए, मतलब उन एंगल का जो सम है वो वन थर्ड होना चाहिए। वो कितना बनता है, 60 बनता है। आगे कहता है एंड क्वार्टर, क्वार्टर का मतलब होता है one by fourth part of the, uh, uh, whole, there, uh, one quarter of their difference, uh, is 38। Difference का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन, कि अगर उन दोनों को सब्ट्रैक्शन की जाए और उनका वो सब्ट्रैक्शन का टोटल क्या हो, वन क्वार्टर हो, तो 28 बनता है। मैं साथ लिखूंगा तो मजीद क्लियर हो जाएगी चीजें। हम सोल्यूशन को स्टार्ट करते हैं और कह रहे हैं एंगल फाइंड करें सोल्यूशन। अब हम क्या करें, अगेन लेट करेंगे जो स्मॉलर एंगल है क्या है, एक्स है, और जो ग्रेटर एंगल है या, अ, फर्स्ट एंगल और सेकंड एंगल, ये आ गया, चलो थोड़ा सा बड़ा करें, वाई आ गया। अब अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, चलिए थोड़ा सा मार्कर रेड लिखना बस, अ, अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन कि भाई पहली कंडीशन के मुताबिक क्या बात बन रही है। भाई पहली कंडीशन में ये कह रहा है सम की बात करता है तो कह रहे हैं दोनों को ए, इनका सम होना चाहिए, कर दिया जी सम। सिर्फ सम की बात नहीं करता, कह रहे हैं उनके सम का वन थर्ड, मतलब वन थर्ड one third of the sum of the two angle is is equal to 60 degree. ये पहली बात कर रहे हैं कि सम ऑफ टू, नहीं sorry, one third of sum of two angle, कि वन थर्ड है, वन थर्ड है किसका, दो एंगल जो आपने लेट किए हैं उन दोनों एंगल का सम जो है, उन दोनों एंगल का, यानी टू एंगल्स कौन से, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों एंगल का जो सम है that is x plus y, उसका वन बाय थर्ड होना चाहिए। तो इसलिए वन बाय थ्री से इसलिए मल्टीप्लाई किया, जो कह रहा है कि इन दोनों का जो सम है उसका वन बाय थर्ड सिक्सटी की इक्वल है। इसको आप मजीद थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके इक्वेशन बना लेते हैं, x y is equal to sixty multiply by three by one. अब ये जो इधर वैल्यू थी उधर जाकर इसका रेसिप्रोकल हो गया थ्री बाय वन, यानी आप थ्री भी लिख सकते हैं इसे। तो x plus y is equal to three one ज़ार थ्री और थ्री सिक्स ज़ार एटीन और जीरो वन एटी। ये हमारे पास आ गई जी पहली इक्वेशन आ गई, सही हो गई। ये हमारे पास पहली इक्वेशन आ गई, इसको थोड़ा मैं हाईलाइट कर देता हूँ। नंबर टू पे चलते हैं, अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन। अब यहाँ पर अगेन मैं जी अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन, भाई दूसरी कंडीशन क्या लगा रहा है भाई, उसके मुताबिक सेकंड कंडीशन के मुताबिक क्या कह रहे हैं, एंड यहां से शुरू है, one quarter of their difference. भाई डिफरेंस का मतलब होता है उन दोनों को माइनस कर दो, कर दिया माइनस, और कह रहे हैं उन, उनका जो डिफरेंस है उनका वन क्वार्टर, वन क्वार्टर का मतलब होता है one by fourth of the whole part, इसलिए वन बाय फोर इसलिए मल्टीप्लाई किया क्योंकि कह रहे हैं quarter, one quarter of their difference, one quarter of their difference, difference का मतलब है उन दोनों का जो डिफरेंस है उन दोनों को जब आप सब्ट्रैक्ट करते हो उसका वन बाय वन क्वार्टर किसकी इक्वल आ जाता है ट्वेंटी एट के। तो ये x माइनस वाई हो जाएगा और ये twenty eight multiply by one by four जो है ये फोर बाय वन हो जाएगा। तो x minus y is equal to four eight sir thirty two, two लगा थ्री कैरी चले गए, ग्यारह, वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व आ गया। ये हमारे पास आ गई जी इक्वेशन टू आ गई, सही हो गया। वन हंड्रेड एंड इनको चेक कर लेते हैं मल्टीप्लाई करके, ओके यस वन हंड्रेड ट्वेल्व ये आ गया। तो स्टूडेंट अब यहाँ पे ये है कि इनमें हमारे पास जब हम, अच्छा सॉरी इसमें एक और हो गया कि इधर लिखना था y minus x minus x plus y, यहाँ पे ये हुआ क्योंकि जब ये बड़ा एंगल है ना तो जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो greater angle minus smaller angle करना था, y माइनस एक्स इसलिए किया कि ग्रेटर एंगल माइनस ये हो गया जी वन वन बाई फोर उधर चला गया ना, तो ये आ गया जी y माइनस चले एक्स इधर लिख दें, तो greater angle greater angle minus smaller angle, यानी बड़े में एंगल में से छोटा एंगल निकालते हो तो ट्वेंटी क्या होता है एट मल्टीप्लाई बाय फोर आ जाएगा। तो इसलिए y को इसलिए पहले लिखा क्योंकि y हमारा बड़ा एंगल है और x हमारा छोटा एंगल है, तो बड़े एंगल में से छोटा एंगल तो निकाल सकते हैं, छोटे एंगल में से बड़ा एंगल नहीं निकाल सकते। यहाँ पे देखें तो यहाँ पर आपके पास अगेन देखा जाए तो इसका वेरिएबल x है प्लस में है, इसका वेरिएबल माइनस एक्स है, ऑलरेडी जो वेरिएबल है वो सेम है, मतलब यहाँ पे भी अकेला वन एक्स है, यहाँ पे भी वन एक्स है और उनके साइन ऑलरेडी डिफरेंट है, ये कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब है प्लस है और उधर क्या है माइनस है। तो अगर सेम वेरिएबल हो और उनके साइन ऑलरेडी डिफरेंट हो तो वहाँ पे एडिशन होती है। तो अब हम क्या करेंगे, ऐड वन एंड टू, पहले और दूसरे को ऐड करें। ये देखिए क्या है, पहला plus x plus y is equal to one hundred and eighty minus x plus y is equal to one hundred and twelve. तो ये दोनों कट गए, two y is equal to two nine two ninety two आ गए। तो y is equal to two hundred ninety two divide by two, तो y is equal to two one ज़र टू, टू फोर ज़र एट, टू सिक्स ज़र ट्वेल्व। तो y की जो वैल्यू है वो हमारे पास कितनी आ गई है, वन हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स। इसे क्या करें जी, पुट इन वन में पुट कर दें, वन में हम पुट कर दें। वन हमारे पास कौन सी इक्वेशन है, ये है, मैं दोबारा वन को रिपीट करके लिखूंगा, x plus y is equal to one hundred and eighty. तो x हमारे पास कितना x है, इसी तरह y हमारे पास वन हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स है और दूसरी तरफ वन एटी। तो x is equal to one eighty minus one hundred and forty six, तो x is equal to कितना आना चाहिए, थर्टी फोर। सही हो गई। ये देखो ये एंगल है तो इसलिए इनके ऊपर थोड़ा सा ये वन हंड्रेड एंड थर्टी फोर आ गया, ठीक है। अब जो कंडीशन को अगर चेक करना चाहे, ये फर्स्ट कंडीशन है, अगर मैं इसमें वैल्यू पुट कर रहा हूँ तो मेरे पास सेटिस्फाई करना चाहिए। लेफ्ट साइड पे x और y की वैल्यू पुट करूँ तो सिक्सटी आएगा। कैसे, मैं जस्ट चेक करने के लिए यहाँ पे uh, क्या कर रहा हूँ, चेक करने के लिए मेरे पास क्या है जी, one by three x plus y is equal to sixty, is equal to क्या है, सिक्सटी है। वन बाई थ्री, एक्स की वैल्यू आपके पास थर्टी फोर है, वाई की वैल्यू वन हंड्रेड एंड फोर्टी six है, वन बाई थ्री इन दोनों को ऐड करें वन हंड्रेड एंड एटी डिग्री बन जाएगा, और इधर देखें सिक्सटी डिग्री, थ्री सिक्स आर एटीन कैंसिल, तो sixty is equal to sixty, condition हमारी क्या होगी, सेटिस्फाई। सिमिलरली अगर यही वैल्यू आप पुट कर देते हैं दूसरी जो कंडीशन है सेकंड कंडीशन में, तब भी आपका क्या हो जाएगा, आंसर सेम आ जाएगा। और एक और चीज़ है कि जब आप इन दोनों को माइनस करो, इन दोनों को माइनस करो तो ये वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व आएगा। तो यूँ हमारे पास स्टूडेंट जो क्वेश्चन नंबर था जी टू, उसको हमने कंप्लीट कर लिया। इसको वीडियो को पास करके उतार लें, इसका पार्ट थ्री की तरफ चलते हैं। अच्छा, तो इसी का जो पार्ट थ्री है स्टूडेंट, पार्ट थ्री में कह रहा है कि the figure the figure shows a rectangle with its length and breadth are as indicated. कह रहे हैं कि ये एक रेक्टेंगल है, इसकी ये देखिए दो लेंथ है और ये इसकी क्या है, ब्रेड्थ है। कह रहे लेंथ और ब्रेड्थ दे दिए, आपने इसका पेरीमीटर फाइंड करके बता दें। अब देखिए मैं यहाँ पे साइड पे लिख दूं कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल जो होता है ना, फार्मूला पेरीमीटर की अगर बात करें, मैं पूरा नहीं लिखता, पेरीमीटर क्या होता है रेक्टेंगल का, टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ, ये इसका फार्मूला होता है। तो इसका मतलब लेंथ प्लस ब्रेड्थ लिखें या लेंथ प्लस विड्थ लिखें, एक ही बात है। तो इसकी हमें लेंथ भी चाहिए और ब्रेड्थ भी चाहिए। तो ये जो इसकी लेंथ दी हुई है और ब्रेड्थ दी हुई है, ये तो इनका मतलब वेरिएबल की शक्ल में दिए हुए हैं, एक कोई कांस्टेंट है साथ लेकिन वेरिएबल है, इन जब तक ये इन x y x x y मतलब दो वेरिएबल है, जब तक हमारे पास एक्स और वाई दो वेरिएबल की वैल्यू नहीं आती उस टाइम नहीं हमारे पास यानी हम फाइंड कर लेते, उस टाइम तक हम क्या कर सकते हैं कि पेरीमीटर नहीं फाइंड कर सकते। तो सबसे पहले तो हमें इनकी एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमारे पास दो यानी इक्वेशन होंगी, उसकी साइमल्टेनियस उस हिसाब से हम इन्हें सॉल्व करेंगे। तो अब हमें पता है, वी नो दैट, क्या पता है हमें जी, opposite sides of rectangle are equal, कि भाई अपोजिट साइड जो होती है रेक्टेंगल की वो इक्वल होती है। तो उसका इसका मतलब ये हुआ कि जो x plus y plus two जो सेंटीमीटर है वो इक्वल है two x plus one centimetre. मतलब ये है कि लेंथ इज इक्वल टू क्या हो गया, हमने length is equal to length कर लिया, मतलब अपोजिट साइड यही है ना, ये भी लेंथ है ये भी लेंथ है तो इक्वल हो गई कि ये वाली जो साइड है इस साइड की इक्वल है, इससे हम इक्वेशन जनरेट कर लेंगे। हमारे पास क्या है जी, x plus y plus two है, मैं अभी यूनिट हटा देता हूँ, सिर्फ बाद में ला, लास्ट में लिख दूंगा, यूं लिखा हुआ है ना। अब क्या होगा, अब ये सारी ये एक्स और वाई को मैं उधर ले जाता हूँ, तो ये देखें ये इक्वल का साइन चले यहाँ ही रहने दे, प्लस टू को मैं इधर रहने देता हूँ। ये क्या लिखा हुआ है टू एक्स, ये इधर गया तो माइनस एक्स, ये वाई उधर गया तो क्या हो गया माइनस वाई, और ये प्लस टू इधर ही था, ये जो वन है ना मैं इसको इधर ले आया हूँ तो माइनस वन हो गया। ये देखें ये एक्स और वाई दोनों दूसरी तरफ जाकर क्या हो गए हैं, माइनस हो गए हैं, क्योंकि इसके साथ कोई साइन नहीं था, प्लस था, ये भी प्लस था, ये दोनों प्लस वाले उधर जाके माइनस हो गए। अब अगर देखें तो दो एक्स में से एक एक्स गया तो सिर्फ क्या बचा एक्स, यानी दो एक्स में से एक एक्स गया एक्स, और ये क्या बचा माइनस वाई इक्वल, और ये हमारे पास क्या आ गया वन, वन बचेगा। अब आप सोच रहे होंगे यार ये वाली वैल्यू सर ने इधर शिफ्ट कर दी, ये वाली इधर शिफ्ट कर दी, इनके साइन क्यों नहीं चेंज की। जब आप दोनों वैल्यू, इस साइड वाली वैल्यू इधर, इस साइड वाली वैल्यू इधर, दोनों को शेफल कर देते हैं तो ऐसा वहां साइन चेंज नहीं होते, वहां पर साइन जो होते हैं एज इट इज लिख दिए जाते हैं क्योंकि दोनों शिफ्ट हुई है ना। तो ये हमारे पास क्या हो गया, इक्वेशन वन आ गया, वन आ गया। अब हमारे पास जो है आ, दूसरा यानी कि अगेन ब्रेड्थ को ब्रेड्थ की इक्वल कर लेंगे, यानी breadth is equal to breadth, breadth is equal to breadth. Breadth अगर देखा जाए तो इसमें हमारे पास क्या है, x plus two, x plus two is equal to two y, x minus two y is equal to two आ गया। ये हमारे पास एक और इक्वेशन आ गई जिसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन टू का। तो यहां तक तो हमने क्या किया कि एक दो इक्वेशन बनानी थी वो बना ली। अब हमारे लिए काम आसान हो गया कि भाई, अ, इन दोनों की हेल्प से हम x और y की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब हमने क्या करना है कि इधर देखें, ये जो वेरिएबल है इसके साथ कोई साइन नहीं है, इसका मतलब है प्लस है, ये भी प्लस है। इनमें हमारे पास x जो है दोनों सेम है, वेरिएबल सेम है, मतलब इधर भी एक x है इधर भी एक x है, साइन इनके सेम है। जब भी वेरिएबल सेम हो और उनके साइन भी सेम हो तो वहां पर सब्ट्रैक्शन होती है, तो इसलिए हम हमारे हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। और अगर, अ, यहाँ पर हम y को एलिमिनेट करना चाहें तो यार इसको इधर हमारे पास अगर 2 होता ना, यहाँ पे भी 2 होता तो हम y को भी एलिमिनेट कर सकते थे। लेकिन अभी हम क्या करते हैं, अ, लेकिन सब्ट्रैक्ट 1 एंड 2, 1 और 2 को सब्ट्रैक्ट करें, इक्वेशन 1 लिखें, plus x minus y is equal to 1 and then we have plus x minus two y is equal to 2। अब क्योंकि हमने सब्ट्रैक्शन करनी है तो डेफिनेटली हमारे, हमने क्या करना है, इनके साइन को चेंज कर देना है। ये देखिए प्लस है, ये इनको ना ऐसे ब्रैकेट लगा लो ना, उससे क्या होता है कि पता चलता है कि यार ये जो साइन है ना वो चेंज हो गए, यानी ये प्लस वाला माइनस, प्लस वाला माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस, ये देखो कट गया। तो हमारे पास क्या बचा, दो वाई में से एक वाई गया तो सिर्फ वाई बच गया, दो में से एक गया तो माइनस वन आ गया। तो ये देखें हमारे पास जो, अ, y की वैल्यू है, y की वैल्यू हमारे पास, अ, क्या आ गई है, एक सेकेंड, हमारे पास हमने कहीं कोई साइन तो गलत नहीं कर दिया, अ, 1 हो गया और दूसरा 2 किधर आया था। अच्छा, यहाँ पर एक, अ, ये थी कि ये y की वैल्यू जो थी ना ये माइनस है, ये देखें क्यों कि ये देखो जो इधर आके माइनस हुआ तो ये वाला जब उधर जाएगा तो इधर माइनस हो जाएगा, हो जाएगा। तो यहाँ पर असल में हुआ क्या था कि माइनस टू था, ये देखें ये माइनस टू था क्योंकि वैल्यू ज़रा थोड़ी सी चेंज आई। तो ये देखें ये क्या हो गया, अ, इसको चेंज कर दिया और इसको आपने क्या कर देना है, ये क्या था जी माइनस था, इसको चेंज करो किसमें, प्लस में, प्लस में, तो ये हमारे पास आंसर इसका क्या आ जाएगा जी, 3 आ जाएगा, 3। Put in 1, put in 1, 1 में पुट करेंगे, क्या है x, क्या है y, तो माइनस थ्री आ जाएगा। अच्छा ये माइनस थ्री जो है ना, ये प्लस थ्री आप सोच रहे हो माइनस क्यों है, ये माइनस तो इसका अपना साइन है ना, वो माइनस इस तरह लगाया और y की जगह y की वैल्यू और दूसरी तरफ 1 आ गया, तो y की वैल्यू कितनी आ गई 1, ये माइनस थ्री उधर जाके, ये वाला माइनस थ्री उधर जाके प्लस हो गया, तो y की वैल्यू क्या आ गई 4 आ गई। तो यूं हमारे पास x और y, ये क्या हो गया यार, ये x की वैल्यू ना, y नहीं है ये x है, तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई है, 4 आ गई, ठीक है जी। x की वैल्यू हमारे पास अ, क्या आ गई, 4 आ गई, y की वैल्यू 3 आ गई। अब हमने क्या फाइंड करना है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। अभी यहाँ पर हम क्या करते हैं कि इधर इस थोड़ी सी जगह पे हम पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल लिखेंगे, पेरी, और फाइंड करेंगे पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, 2 इक्वल का साइन लगाएं, 2 लेंथ प्लस ब्रेड्थ, ठीक होगी। अब देखेंगे 2 लेंथ, लेंथ हमारे पास अ, क्या आ गई जी, अ, अच्छा इसमें अ, हमारे पास अ, जो लेंथ है, लेंथ आप हम ये लिख लेते हैं और ब्रेड्थ हम ये लिख लेते हैं, क्योंकि ये भी लेंथ है ये भी लेंथ है, इनमें से कोई भी एक जो लेंथ है आप उसको लिख सकते हो। तो लेंथ अगर मैं ये लिख लूँ two x plus one plus x plus two, सही हो गया। अच्छा, इसमें बल्कि मैं और अस, जो है ऐसा करता हूँ कि पूरा कंप्लीट, अ, करता हूँ ताकि आपको आसानी। मैं इधर लिखूंगा length is equal to two x plus one ले लेता हूँ, या मैं ये भी ले सकता हूँ x plus y plus two भी ले सकता हूँ। आगे जी ब्रेड्थ की अगर बात की जाए, ब्रेड्थ मेरे पास x प्लस टू भी है या फिर टू वाई भी है, मतलब इन दोनों में से मैं ले सकता हूँ ना ब्रेड्थ, ये दोनों ब्रेड्थ हैं, चौड़ाई है, ये भी ब्रेड्थ है। अब देखें पेरीमीटर की जगह पी में लिखूंगा, आगे जी टू है। अब इस लेंथ की जगह अगर मैं ये लिख लूँ टू एक्स प्लस वन, आगे जी प्लस ब्रेड्थ, ब्रेड्थ की जगह देखो मेरे पास है, क्या है, टू वाई लिख देता हूँ, ठीक है। ब्रेड्थ मेरे पास, ठीक है, मैं क्या लिख लेता हूँ, ये। अब देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा जी, टू, टू आ जाएगा। देखिए x है, x की जगह मेरे पास जो वैल्यू है कितनी है, थ्री है, मैं थ्री पुट कर देता हूँ, प्लस वन प्लस टू वाई की जगह मेरे पास क्या है, सॉरी ex की जगह मेरे पास क्या है, फोर है, और y की जगह थ्री है, और y की जगह क्या है, थ्री है। तो ये मेरे पास आ जाएगा टू, फोर टू ज़र एट प्लस वन प्लस क्या आ जाएगा सिक्स, ठीक हो गया। तो अब मेरे पास क्या आ गया, इन सारों को अगर मैं जमा करूं नाइन फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो जगह कहाँ पर सेट करूँ इसे, चलें इधर ही लिख लेता हूँ। अब मेरे पास perimeter P is equal to two, और इन सारों को कितना हो जाएगा जी, फिफ्टीन हो जाएगा, और टू, इज नहीं, P is equal to fifteen to ज़र थर्टी, थर्टी सेंटीमीटर, तो perimeter is equal to thirty centimetre, ठीक है। तो ऐसे कि मैं इधर एरो लगा लेता हूँ, क्योंकि कुछ ऐसे भी शहजादे होते हैं जो क्या करते हैं कि यार आ, ये कैसे हुआ, आ, ये यहाँ पे फिर ये सोच रहे होंगे कि ये कैसे हुआ, कैसे जब पूरा lecture नहीं देखेंगे ना, कि सिंपल क्या करेंगे, पूरा, पूरा lecture देखने के बजाय कुछ शहजादे ऐसा करते हैं कि पूरी वीडियो को आगे करके फिर सोच रहे होते हैं कि ये कैसा हुआ, ये कैसे हुआ, और फिर जो है ऐसे ही परेशान होते रहते हैं। तो इसलिए मैंने उनके लिए भी एक जुगाड़ लगा दिया। तो यूँ हमारे पास आ, क्या है जी, ये क्वेश्चन हो गया जी कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ समझ आया होगा। इसमें कहीं भी किसी जगह कन्फ्यूजन है नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा।